पाट का शीर्षिक है तेंदुए की खबर मुंबई 12 मार्च मंगलवार की सुबह तेंदुए का एक बच्चा बस में पहुच गया इससे पहले की तेंदुए का बच्चा बस में चड़ता चालक डर कर भाग गया देखते ही देखते लोगों की अच्छी खासी भीड जमा हो गई इन में से कुछ लोग तो अपने बचाव के लिए कुलहाडी और लाठी भी लेकर आये थे भीड और शोरगुल से घबरा कर चार महिने का वह तेंदुए का बच्चा बस के नीचे छुप गया नौ बजे जाकर पुलिस, फायर ब्रिगेड और बोरीवली पार्क के जानवरों के डॉक्टर डॉक्टर रणधीर बरहट्टे उस जगह पहुँचे सभी ने मिलकर उसे बाहर निकालने की बहुत कोशिश की पर वह टस से मस ना हुआ हार कर डॉक्टर बरहट्टे ने बेहोशी की दवा की सुई तयार की और एक लंबे पाइप से फूख कर तेंदुए के बच्चे को लगाई बेहोश होने के बाद उसे बोरे में लपेट कर जीप में बोरीवली पार्क ले जाया गया आख खुलने पर उसने अपने आप को एक पिंजरे में पाया अभी आपने सुना ये कारिक्रम विशे सैयोजन डॉक्टर मंजुला माथूर पाट समन्वे डॉक्टर लता पांडे नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर तक्नीकी नियंत्रन पुष्पलता कुमार तक्नीकी समन्वे सतीष्ट लाडे द्वन्यंकन दीपक पांडे नर्मान सहयोग दावुदयाल चतर पुरुवेदी, नर्माण, वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्थुती C.I.E.T.N.C.E.R.T.